Hello businessman, welcome in K I Ps. K I P में आपका स्वागत है और आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपके साथ एक सेंट्रल गवर्नमेंट की बहुत ही अच्छी एक scheme जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए है उसके बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे। और ये जो scheme है इसका नाम है AgricultureInfrastructureFund. जी हाँ दोस्तों, यदि आप एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड कोई भी एग्री इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स या पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के प्रोजेक्ट कर रहे हैं या करने की प्लानिंग कर रही हैं तो आप इस scheme का लाभ उठा सकते हैं। यह जो scheme है सेंट्रल गवर्नमेंट की scheme है और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर द्वारा इम्प्लीमेंटेड की गई है। मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर का जो department of agriculture and farmer welfare इस scheme को इम्प्लीमेंट कर रहा है। यह जो scheme है इनिशियली 2020 में लॉन्च की गई थी और इसका टोटल जो बजट आउटले फ्रेम किया गया था वो 1 लाख करोड़ रुपए का पूरे देश के लिए किया गया। बहुत ही एक अच्छी scheme और फास्ट ग्रोइंग जो scheme है ये वो scheme है जिसमें बहुत ज़्यादा लोगों ने अब तक बेनिफिट भी उठा चुके हैं। अभी तक की एज ऑन डेट पर 1 लाख करोड़ में से 62,000 करोड़ का बेनिफिट सेंट्रल गवर्नमेंट इस scheme के माध्यम से बिजनेसमैन को दे चुकी है। तो ये जो scheme है एक ऐसा इकोसिस्टम है जो कि एग्रीकल्चर सेक्टर में क्रिएट किया गया है कि गवर्नमेंट, बैंकर, फार्मर और बिजनेसमैन के बीच में एक इकोसिस्टम क्रिएट करके उनको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ मिले। गवर्नमेंट का पूरा फोकस ये कि जो फार्मर कम्युनिटीज़ हैं, जो एग्रीकल्चर बेस्ड कम्युनिटीज़ हैं, वो एग्रो बेस्ड बिजनेस को उसमें वो आएँ, उसमें वो डेवलपमेंट करें और ऐसे बिजनेस जो एग्रीकल्चर बेस हैं उनमें एक डेवलपमेंट आए। तो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव कि फार्मर की इनकम बढ़े और जो वो क्रॉप मैनेजमेंट करता है, जो फसलें वो बोता है या जिस भी एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में वो इन्वॉल्व है उससे रिलेटेड जो बिजनेस है उनसे उनका एक कनेक्टिविटी डेवलप हो। बिजनेसमैन को आसानी से लोन मिले। बैंकों के लिए एक ऐसी गाइडलाइंस इसमें इशू की गई है क्योंकि ऑलमोस्ट जितने भी पब्लिक सेक्टर के बैंक हैं या एन बी एफ सीज़ हैं या प्राइवेट बैंकिंग है या कमर्शियल बैंकिंग है, सभी का इस scheme के साथ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के साथ एम ओ यूज़ एग्जीक्यूटेड है। यानी कि जितने भी हमारे देश में फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनका इस scheme के साथ एक डायरेक्ट कनेक्शन है और भारत सरकार इस scheme को जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके माध्यम से ये इम्प्लीमेंट कर रही है। अब मैं थोड़ा सा इस scheme के बारे में आपको जो बेसिक फीचर्स हैं, इसके जो लाभ हैं उनके बारे में डिटेल्स में इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ कि यह scheme है क्या और इसका लाभ आप कैसे उठा सकते हैं। देखिए, जैसे मैंने पहले आपको बताया कि ये एक AgricultureInfrastructureFund है, यानी एक ऐसी फैसिलिटीज़ है जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड बिजनेस के लिए बहुत ही उपयोगी है। यदि आप कोई भी एग्रो बेस्ड बिजनेस करते हैं, जैसे कि इसमें बहुत सारे बिजनेस कवर्ड हैं, मैं डिटेल्स में आपको यहाँ जो है इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ ताकि आप ये बिज़नेस कर रहे हैं या करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आप इस scheme को अपने बिजनेस के साथ सिंक कर सकते हैं। ये जो बिज़नेस है, जो कवरेज ऑफ बिजनेस है, बहुत अच्छी वाइड वेराइटीज़ ऑफ बिजनेस इसमें कवर्ड हैं। मैं कुछ जो कॉमन बिजनेस हैं जिनको हम पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट के प्रोजेक्ट्स भी बोलते हैं, उनके बारे में आपको यहाँ इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। यदि आप एग्रीकल्चर प्रोड्यूस की मार्केटिंग के लिए कोई भी ई प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहे हैं, ई मार्केटिंग प्लेटफॉर्म लॉन्च कर रहे हैं, तो इस टाइप का बिजनेस इसमें कवर्ड है। यदि आप कोई कोल्ड स्टोरेज या वेयर हाउस या रैपनिंग चैम्बर्स या सॉर्टिंग एंड ग्रेडिंग यूनिट्स, इस टाइप का कोई भी प्रोजेक्ट लाइनअप करते हैं वो भी इसमें कवरेबल है। दूसरा, इसमें जो बायोमास एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हैं, यानी वेस्ट मैनेजमेंट के, एग्रीकल्चर रेजिड्यू मैनेजमेंट के, जैसे कि biomass briquettes, pellets, compress biogas, ऐसे बिजनेस भी इसमें कवर हैं। इसके साथ साथ जो प्राइमरी प्रोसेसिंग यूनिट्स होती हैं, जो कि प्राइमरली हमारे क्रॉप से कनेक्टेड होते हैं, यानी कि कोई राइस है या कॉटन है या गन्ना है या बैम्बूज हैं या जूट्स हैं या फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं, इनकी खेती के बाद जो अगले इनके प्राइमरी प्रोसेसिंग यूनिट सेटअप होती हैं, जिसमें इनकी सॉर्टिंग, ग्रेडिंग, वॉशिंग्स, ऐसे डिफरेंट टाइप की एक्टिविटीज़ हैं, स्टोरेज हैं, तो इस टाइप की जो ऐसी एक्टिविटी जो प्राइमरी प्रोसेसिंग सेगमेंट्स में आती हैं, ताकि जो आपका जो प्राइमरी प्रोडक्ट्स हैं उसके अंदर वैल्यू एडिशंस होती हैं, ऐसी सारी एक्टिविटीज़ जो है प्राइमरी प्रोसेसिंग एक्टिविटीज़ जो कवर होती हैं वो भी AgricultureInfrastructureFund में कवरेबल्स हैं। इसके साथ साथ जो कि बहुत वाइड सेक्टर है, जैसे मैंने पहले बताया आपको, इसमें आप vermi compost, bee farming, honey processing, tissue cultures, nursery, ये भी प्रोजेक्ट कवर कर सकते हैं। साथ में जो एग्रीकल्चर सेक्टर में जो इम्प्लीमेंट यूज़ होते हैं, यानी हार्वेस्टिंग इम्प्लीमेंट्स जो यूज़ होते हैं, इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं, उनसे रिलेटेड भी बिजनेस आप इसमें कवर कर सकते हैं। तो बहुत वाइड एक जो कवरेज यानी हॉर्टिकल्चर्स के जो भी काफ़ी ऐसे अलाइड प्रोजेक्ट्स हैं जो आगे की बिजनेस एक्टिविटी में सिंक होते हैं, एग्रीकल्चर्स के हैं, प्राइमरी प्रोसेसिंग के हैं, स्टोरेज मैनेजमेंट के हैं, ऐसे बहुत सारे बिजनेस इसमें, इस scheme में सिंक है। तो एक अगर हम संक्षेप में कहें या शॉर्ट में कहें कि एग्रीकल्चर बेस अगर कोई बिजनेस आप कर रही हैं तो आप इस scheme का लाभ उठा सकते हैं। और इसमें एक अच्छा पॉइंट ये भी है कि इसमें मिनिस्ट्री अभी तक ऐसा कोई रिजिड प्लेटफॉर्म एक्सेप्ट नहीं कर रही है कि भाई ये बिज़नेस है हम इसको कवर नहीं करेंगे। यदि कोई अलाइड और भी कोई नया बिजनेस लाइनअप होता है तो मिनिस्ट्री उसको एक्सेप्ट करती है, और अगर वो रीजनेबल एग्रीकल्चर बेस एक बिजनेस है तो उसका इस scheme से सिंक किया जाता है और जो एलिजिबल्स अप्लीकेंट्स हैं उनको इस scheme का लाभ दिया जाता है। तो मैंने बताया आपको कि कौन-कौन से बिजनेस इसमें कवर होते हैं। अब इसमें कौन आवेदन कर सकता है, आप चाहे इंडिविजुअल एंटरप्रेन्योर के नाते या प्रोप्राइटरशिप फर्म के नाते, partnership firm, company, LLP, FPO या सेल्फ हेल्प ग्रुप, किसी भी तरीके से अगर कोई बिजनेस मॉडल एग्रीकल्चर बेस का आप कैरी ऑन कर रहे हैं तो इस scheme का लाभ आप उठा सकते हैं। तो बहुत वाइड कैटेगरीज ऑफ बिजनेस और ब्रॉडर अप्लीकेंट एलिजिबिलिटीज़ का एक फ्रेमवर्क इसमें लाइनअप किया गया है। तो आप इसका लाभ किसी भी तरीके से कोई भी सूटेबल बिजनेस मोड आप ऑप्ट कर रहे हैं, इसका लाभ आप ले सकते हैं। अब जो मेन कंटेंट है कि इस scheme में आपको लाभ क्या मिलेगा, मैंने ये तो बताया आपको कौन-कौन से बिजनेस कवरेबल हैं, आप कैसे आवेदन इसमें किस फॉर्म में आप आवेदन कर सकते हैं, लेकिन इसमें जो लाभ है, इस scheme का जो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है कि आपको बेनिफिट क्या मिलेंगे, वो मैं आपको यहाँ शेयर कर रहा हूँ। सबसे पहले ये एक credit linked base subsidy scheme है, यानी आप जब बिजनेस कैरी कर रहे हैं और आपको बैंक लोन की रिक्वायरमेंट्स होती है, क्योंकि गवर्नमेंट का इस scheme को इम्प्लीमेंट करने का जो बेसिक एम और ऑब्जेक्टिव है वो है ease of doing business along with easy bank finance, कि आपको आसानी से बैंक से लोन मिले। हमारे यहाँ बहुत सारे जो बिजनेसमैन हैं, बिजनेस प्रोस्पेक्टिव्स हैं, उनको एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम फेस होती है कि सर हमें बैंक से लोन नहीं मिलता है, और बहुत जेन्युइन, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर के अपने चैलेंज हैं और अप्लीकेंट के अपने चैलेंज हैं। तो इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए बैंकिंग और बिजनेसमैन के बीच में एक इकोसिस्टम क्रिएट करने के लिए यही scheme ये लॉन्च की गई। तो यह scheme credit link based scheme है और easy bank finance आपको मिले इसके लिए इसमें प्रोविजंस है। तो इस scheme का सबसे इम्पोर्टेंट जो बेनिफिट है वो यह है कि आपको इस scheme से सिंक्ड, यदि आप इस scheme से सिंक्ड होके बैंक से टर्म लोन लेते हैं तो आपको सात साल तक थ्री परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिलेगा, और वो भी दो करोड़ रुपए तक के टर्म लोन पर।
यानी इनडायरेक्टली आप अपने बिजनेस के लिए जो बैंक से टर्म लोन लेते हैं, टर्म लोन यहाँ इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये जो बेनिफिट है टर्म लोन से ही कनेक्टेड है, working capital need, CC limit, bank overdraft, उससे एक सिंक नहीं है। तो जो आपने अपने बिजनेस को इनिशिएट करने के लिए, चाहे वो नया है या उसमें एक्सपेंशन करने के लिए, वैल्यू एडिशंस करने के लिए बैंक से जो टर्म लोन लिया, जिसका उपयोग आप अपनी बिल्डिंग में या प्लांट एंड मशीनरी की एडिशंस के लिए करते हैं, तो उस टर्म लोन पर जो कि दो करोड़ रुपए तक का हो सकता है, दो करोड़ रुपए तक के टर्म लोन पर तीन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन, और वो भी सात साल तक। तो इनडायरेक्टली आप देखेंगे कि आपको एक लॉन्ग टर्म टेन्योर्स में आपके बिजनेस में जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है, उसकी जो इंटरेस्ट कॉस्ट है वो आपकी रिड्यूस हो जाती है। मान लीजिए आपने वेयर हाउसिंग बिजनेस को शुरू करने के लिए बैंक से दो करोड़ रुपए का टर्म लोन लिया और जो रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक ने आपसे चार्ज किया वो नाइन परसेंट का है, तो आपको इनडायरेक्टली आप अपना लोन अकाउंट रेगुलर रिपे करेंगे तो आपको ए आई एफ में सिंक होने से तीन परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन हर साल आपको मिलेगा। यानी इनडायरेक्टली आपकी जो नेट कॉस्ट होगी इंटरेस्ट की वो नौ से घटकर छः परसेंट हो जाएगी। और अगला इसमें इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट ये है कि ये जो इंटरेस्ट सबवेंशन आपको मिलता है ये क्वार्टरलीज आपको मिलता रहेगा, और एक बार आपने ए आई एफ से अपने प्रोजेक्ट की अप्रूवल करवा ली तो ये ऑटोमेटिकली सिंक हो जाएगा आपके लोन अकाउंट से, और आपको इसके बाद कोई भी एप्लीकेशंस या डॉक्यूमेंटेशंस लाइन अप करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। Once you sync your bank term loan with the AIF schemes, it will automatically give the benefit of interest subventions for the further proceeding seven years. यानी आपको अगले सात सालों तक यदि आपका अकाउंट्स रेगुलर हैं, आप रेगुलर पेमेंट्स कर रहे हैं, आप कोई डिफ़ॉल्ट नहीं करते हैं, तो ये बेनिफिट आपको ऑटोमेटिकली सिंक होता रहेगा। इससे आपकी इंटरेस्ट कॉस्ट रिड्यूस होगी, कैश फ्लो आपके बिजनेस में बढ़ता है, क्योंकि जैसे ही आपको इंटरेस्ट रिफंड होगा आप उस रिफंड्स अमाउंट का यूटिलाइजेशन अपनी लोन के रिपेमेंट के लिए कर सकते हैं। तो बहुत अच्छा एक जो प्राइमरी बेनिफिट्स है इंटरेस्ट सब्सिडीज़ का इस scheme में सिंक है। और ये जो scheme जैसे मैंने पहले बताया कि आपको दो हज़ार बीस में लॉन्च हुई थी और अभी यह जो scheme है एक्सटेंडेड है, यानी दो हज़ार बत्तीस तैंतीस तक यह जो scheme है एक्सटेंडेड है। इट मीन्स इनडायरेक्टली आपको इकतीस मार्च दो हज़ार छब्बीस से पहले पहले अपने बिजनेस के लिए टर्म लोन ले लेना है। यानी जो लोन इकतीस मार्च छब्बीस से पहले पहले सैंक्शंस हो जाएंगे, डिसबर्स हो जाएंगे, उनके अगले सात सालों के लिए, यानी अगर इकतीस मार्च छब्बीस तक आपने लोन ले लिया है तो उसको अगर हम अगले सात साल जोड़ेंगे तो इकतीस मार्च दो हज़ार तैंतीस तक यह scheme कंटिन्यू है। तो इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट्स, आपने टर्म लोन लेना है अपने बिजनेस के लिए जो एलिजिबल बिजनेस है, और वह टर्म लोन 31 मार्च 2026 से पहले पहले लेना है, और वो जो टर्म लोन है मैक्सिमम 2 करोड़ रुपए तक का हो सकता है। यहाँ एक और इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट्स, आपका टर्म लोन 2 करोड़ से ज़्यादा का भी हो सकता है, लेकिन आपको जो लाभ मिलेगा वो 2 करोड़ रुपए तक के टर्म लोन पर ही मिलेगा। फॉर एग्जांपल, आपने बैंक से 3.5 करोड़ रुपए का टर्म लोन लिया है तो जो इंटरेस्ट Subsidy बेनिफिट मिलेगा वो आपको 2 करोड़ रुपए तक के ही टर्म लोन पर इंटरेस्ट सबवेंशन आपको लाइन अप होगा। तो ये एक इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट्स इंटरेस्ट सब्सिडीज़ का, आप इस scheme में सिंक करके इंटरेस्ट सबवेंशन का लाभ ले सकते हैं। दूसरा बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट है इसका, वो यह है कि जैसे मैंने पहले बताया कि आपको बैंक से लोन मिलने में प्रॉब्लम्स आती है। हम यहाँ कहते हैं कि आप अपने बिजनेस के लिए, अपने बिजनेस के बैंक लोन के लिए डायरेक्टली बैंक से कनेक्ट ना करके आप एआईएफ का रूट लीजिए, यानी एआईएफ में पहले अपने प्रोजेक्ट की अप्रूवल करवाइए और फिर एआईएफ अप्रूव्ड प्रोजेक्ट को आपके बैंकर को शेयर करेगा। इससे आपका प्रोजेक्ट एआईएफ से सिंक होकर बैंक में जाएगा। और यहाँ एक इम्पोर्टेंट गाइडलाइंस है कि बैंक को विद इन 60 डे आपको लोन या तो देना होगा, या अगर वो रिजेक्ट करता है तो उसका कोई ग्राउंड्स वो ऑन बोर्ड डालेगा। यानी जो लोन सैंक्शनिंग और प्रोसेसिंग का जो ड्यूरेशन है, जो कि पहले एक बिजनेसमैन की फाइलें तीन तीन चार चार महीने तक चलती रहती थी, उसको भी रिड्यूस कर दिया गया। यानी 60 दिन के अंदर अंदर बैंक को वो डिसीजंस लेना ही होगा। तो इससे क्या होगा, फास्ट मूविंग्स होंगी लोन की प्रपोजल्स की। तो बैंकिंग के लिए भी बेनिफिट है और बीइंग ए बिजनेसमैन के लिए भी बेनिफिट है। तो हमने कहा कि आप एआईएफ का रूट लीजिएगा जब भी आप बैंक से लोन लेने के लिए जाएं। तो बैंक से हमें पहले ये डिस्कशन करना है, क्योंकि बहुत ही एक टेक्निकल आस्पेक्ट जो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कि हम बैंकर को कहेंगे सर कि we are going to consider this project under the AIF schemes, तो आप हमारा प्रोजेक्ट प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में कवर कीजिए और हम आपको एआईएफ से अप्रूवल करवा के आपको ये प्रोजेक्ट देंगे। आप एआईएफ से सिंक्ड करके हमारे प्रपोजल को सैंक्शंस कीजिए। इससे लाभ क्या होगा कि अगर बैंक ने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में आपको बैंक लोन का प्रोविज़न दिया है, बैंक लोन डिसबर्स किया है, तभी आप उस Subsidy का लाभ ले पाएंगे। यहाँ एक इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट और है, क्योंकि ये जो scheme है, इस scheme का लाभ यदि आपने, आ, क्योंकि ये 2020 से इम्प्लीमेंटेड है, और अगर आपने 2020 के बाद बैंक से लोन ले लिया लेकिन एआईएफ से सिंक नहीं किया, तो आज की डेट में भी आप एआईएफ में अपना केस डाल सकते हैं। यानी कि आप जो सैंक्शंस केस हैं उनके लिए आवेदन कर सकते हैं और एआईएफ इसको अप्रूव करके बैंक को भेजेगा। तो ताकि जो बचा हुआ टेनोर है आपका, क्योंकि सात साल तक इसमें इंटरेस्ट सबवेंशन है। लेकिन अगर आपने वो लाभ नहीं लिया at the time of the availing bank term loans, आज आपको इस बात का पता चला कि, कि ये मेरा प्रोजेक्ट एआईएफ में कवर्ड है, तो आप एआईएफ में फ़ाइल लगाइएगा और जो बचा हुआ, मान लीजिए आपका टर्म लोन सात साल का था, आपने दो साल उसको पे कर चुके हैं, तो जो बचे हुए पाँच साल के लिए आप ये बेनिफिट ले सकते हैं। लेकिन ऑलरेडी सैंक्शन जो केस हैं उनमें एआईएफ का बेनिफिट तभी मिलेगा जब आपके बैंकर ने आपका लोन प्रायोरिटी सेक्टर्स लेंडिंग में कवर किया हुआ हो। यानी अगर आपके बैंक ने आपको किसी दूसरी स्कीम में लोन दिया हुआ है और आपका बिजनेस चाहे एलिजिबल है एआईएफ के लिए, लेकिन आप एआईएफ से अप्रूवल के बाद बैंक से वो इंटरेस्ट सबवेंशन का लाभ नहीं ले पाएंगे। तो इम्पोर्टेंट टेक्निकल एस्पेक्ट कि आपका बैंकर से आपको कनेक्ट करना है, डिस्कस करना है और उनको पहले एडवांस में बताना है कि सर हम एआईएफ में जाएंगे और जो है आप हमारे प्रपोजल को प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग्स में कवर कीजिएगा ताकि आपको ये लाभ मिले। तो यहाँ जो मैं आपको पॉइंट शेयर करना चाह रहा था कि बैंक लोन आसानी से मिले कैसे, उसके लिए इस स्कीम में प्रोविज़न है क्रेडिट गारंटी कवरेज का। यानी बहुत सारे बिजनेसमैन अपना पैसा, अपनी ज़मीन बिजनेस में लगा देते हैं और जब बैंक से लोन की डिमांड करते हैं तो बैंक उनसे एडिशनल सिक्योरिटी मांगता है, कोलेटरल सिक्योरिटी मांगता है, कहता है कि सर आप हमें कोई एक्स्ट्रा सिक्योरिटी दो ताकि हमारे जो टर्म लोन का जो रिस्क रिड्यूस हो पाए। जनरली बिजनेसमैन के पास एक्स्ट्रा कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं हो पाती है तो उस सिचुएशन में बैंक उसको लोन दे नहीं पाता और वो बिजनेस को इनिशिएट नहीं कर पाता। ऐसा बहुत बड़ा एक मार्केट में गैप है। तो इस प्रॉब्लम को रिमूव करने का प्रोविज़न गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एआईएफ स्कीम में कवर किया। यानी यहाँ भारत सरकार बैंक को जो AgricultureInfrastructureFund के प्रोजेक्ट्स हैं जो अप्रूव्ड होंगे उसके लिए क्रेडिट गारंटी कवरेज दे रहा है। यानी भारत सरकार दो करोड़ रुपए तक के टर्म लोन की क्रेडिट गारंटी बैंकिंग को देगी। यानी आपको कोलेटरल सिक्योरिटी देने की नीड नहीं है। आपको जब बैंक लोन देगा तो आपका जो बैंक टर्म लोन होगा वो सीजीटी MSME कवरेज में कवर करके बैंक आपको लोन देगा। तो यहाँ बैंक क्या करते हैं, बैंकों का सीजीटी MSME से एक एमओयूज होता है। सीजीटी MSME एक क्रेडिट गारंटी ट्रस्ट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो आपके बिहाफ पर बैंक को आपके लोन की गारंटी देते हैं। यानी अगर आपसे डिफ़ॉल्ट हो गया, आप लोन रिपेमेंट नहीं कर पाते हैं, तो इन दैट सिचुएशन जो क्रेडिट गारंटी कवरेज फंड है उसके थ्रू बैंक का लोन रिपेमेंट कर दिया जाएगा और इस एवज में बैंक आपसे एक सीजीटी MSME का कवर फीस चार्ज करता है। यानी आपको एक फ़ीस देनी होती है जनरली या एक से डेढ़ परसेंट ऑफ लोन अमाउंट तक का हो सकता है। यानी आपके पास कोलेटरल सिक्योरिटी नहीं है, बैंक आपको लोन देने से मना कर रहा है, तो इस सिचुएशन में यदि आपने प्रोजेक्ट एआईएफ से अप्रूव करवा लिया तो आपको सीजीटी MSME कवर का लाभ मिल जाएगा। आपको एक अमाउंट ऑफ फीस बैंक को देनी होगी और बैंक विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटीज़ आपका लोन सैंक्शन करेगा। और इससे भी अच्छी एक एडवांसमेंट, यानी जो आपने सी जी टी MSME की कवर फीस दी है बैंक को, उसका भी रिफंड का प्रोविज़न इस scheme में है। तो देखिए कितना अच्छा कवरेज, आपको इंटरेस्ट Subsidy का लाभ, साथ में कोलेटरल फ्री रिलैक्सेशंस, यानी विदाउट कोलेटरल सिक्योरिटीज़ आपको बैंक आसानी से लोन दे रहा है। तीसरा, भारत सरकार आपके लोन की गारंटी दे रही है बैंक को, और बैंक ने इस गारंटीज कवरेज के लिए जो आपसे फीस चार्ज की है उसका भी रिफंड आपको aif scheme में दिया जा रहा है। तो बहुत अच्छी वाइड जो कैटेगरीज ऑफ बेनिफिट है इस scheme में आपको बीइंग ए बिजनेसमैन आपको गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है। तो पहला लाभ जैसे मैंने बताया कि इंटरेस्ट Subsidy का लाभ, इंटरेस्ट सबवेंशन, दूसरा कि कोलेटरल सिक्योरिटीज़ का रिलैक्सेशन, क्रेडिट गारंटीज़ की कवरेज। अब तीसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स कि इसमें यह जो scheme है aif, ये AIF does not restrict to avail for the other central state government subsidy, grants और इंसेंटिव्स। यानी aif में प्रोजेक्ट अप्रूवल होने के बाद, aif का इंटरेस्ट Subsidy का लाभ लेने के बाद भी यह scheme आपको किसी दूसरे लाभ को लेने के लिए रिस्ट्रिक्ट नहीं कर रही है। यानी अगर आपका प्रोजेक्ट किसी दूसरी सेंट्रल या स्टेट इंसेंटिव्स के लिए एलिजिबल है, यानी कोई कैपिटल Subsidy, कोई स्टाम्प ड्यूटी रिफंड्स या और कोई भी बेनिफिट सब्सिडीज़ के अगर आपके प्रोजेक्ट पर एलिजिबल हैं, उनका भी लाभ आप पैरेलली ले सकते हैं। तो बहुत अच्छी फीचर्स, दैट्स वाई मैं ये कह रहा हूँ आपको कि अभी तक साठ हज़ार प्लस, साठ हज़ार करोड़ प्लस के केस इसमें ऑलरेडी सैंक्शन हो चुके हैं और बहुत फास्ट मूविंग प्रोसेस है। बैंकिंग सेक्टर से सिंक है, क्रेडिट लिंक बेस्ड स्कीम्स है। तो जैसे मैंने बताया आपको कि दूसरे भी Subsidy लाभ आप ले सकते हैं। अगला इम्पोर्टेंट लाभ इसमें जो है कि aif में कवरेज जो है आप मैक्सिमम, कई बिजनेसमैन ये सोचते हैं कि सर हमने एक प्रोजेक्ट चालू किया और इस बिजनेस पर हमें aif का लाभ मिल गया, अब हम और लाभ नहीं ले पाएंगे। नहीं, बीइंग ए बिजनेसमैन आप मैक्सिमम 25 प्रोजेक्ट तक के लाभ aif में ले सकते हैं। इनडायरेक्टली आपने मान लीजिए एक राइस मिल लगाया, ऑयल मिल लगाया, वेयर हाउस लगाया। यहाँ कंडीशन ये है कि ये तीनों बिजनेस डिफरेंट लोकेशंस पर लोकेटेड होने चाहिए। एक जगह पे अगर आप कोई बिजनेस कर रहे हैं और सेम यूनिट में कर रहे हैं तो आपको केवल 2 करोड़ रुपए तक के टर्म लोन का सबवेंशन यहाँ लाइनअप होगा। लेकिन आपने अगर प्रोजेक्ट अलग-अलग लोकेशंस पे लोकेटेड कर दिए तो आप ऐसे करके चार प्रोजेक्ट, पाँच प्रोजेक्ट, मैक्सिमम पच्चीस प्रोजेक्ट तक को ए आई एफ में कवरेज कर सकते हैं। जैसे कि मैं एग्जांपल्स दे रहा था आपको कि आपका राइस मिल, ऑयल मिल या वेयर हाउस, अगर आपने तीन प्रोजेक्ट लाइन की अलग अलग लोकेशन पे, तो इनडायरेक्टली आप दो करोड़ तक का इंटरेस्ट सबवेंशन इसमें, दो करोड़ का आपका ऑयल मिल में और दो करोड़ का आपका वेयर हाउसिंग में, यानी इनडायरेक्टली आपने छः करोड़ रुपए तक का टर्म लोन पे इंटरेस्ट सबवेंशन ले लिया है। आप अपने प्रोजेक्ट की प्लानिंग इस तरीके से कर सकते हैं, यानी अलग अलग लोकेशंस पे डाल के प्रोजेक्ट को या अलग अलग यूनिट फ्रेम करके, चाहे आप पार्टनरशिप फर्म कंपनीज, आप इस Subsidy प्लानिंग को मैक्सिमाइज कर सकते हैं, यानी इंटरेस्ट सबवेंशन के लाभ को बढ़ा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी एक, जिसको हम बोले कि खूबसूरती है इस scheme की, कि वो 25 प्रोजेक्ट तक इसमें कवर कर रहे हैं। यानी आप देखिए कितना लार्ज वैरायटीज़ ऑफ कवरेज इस scheme में लाइन अप किया गया है। तो इंटरेस्ट Subsidy, कोलेटरल सिक्योरिटी का रिलैक्सेशन, अदर Subsidy बेनिफिट और साथ में आपको कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट आप इसमें कर पाएँ, ऐसे ये सारे बेनिफिट्स आपको aif scheme से सिंक है। अब aif scheme का लाभ लेने के लिए आपको करना क्या है? बैंक लोन आपकी रिक्वायरमेंट है। बैंक लोन लेने के लिए हमें aif का रूट लेना है। aif के जो एलिजिबल बिजनेस है मैंने बताए, इसके लाभ मैंने बताए, कैसे आप इसमें अप्लीकेंट कौन-कौन हो सकते हैं वो मैंने बताए, लेकिन इसमें आवेदन करें कैसे? तो बहुत ही एक important aspects, before going to take bank loan, हमें बैंक लोन लेने से पहले अपने बिजनेस की एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट फ्रेम करनी है जो कि aif कॉन्टेक्स्ट में प्रिपेयर होगी और बैंकिंग के लोन की रिक्वायरमेंट के कॉन्टेक्स्ट में भी फ्रेम की जाएगी। हम प्रोजेक्ट रिपोर्ट पहले फ्रेम करें, बैंक से प्राइमरली डिस्कशन कर लें कि ये aif का हमारा प्रोजेक्ट है और आपने प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में इसको कवर करना है। इसके बाद आपने मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर को अपना aif का लाभ लेने के लिए आवेदन करना होता है। यानी before going to take bank loan आपको मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर को अपने पूरे प्रोजेक्ट की डिटेल्स सबमिट करनी होती है। वहाँ मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर का जो department of agriculture and farmer welfare है उसने पीएमयू बनाए हुए हैं, यानी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट्स। वो 15 से 30 दिन के अंदर अंदर आपके प्रोजेक्ट की अप्रूवल देगा upon the basis of the information shared by to you, upon the basis of the project report provided by to you, upon the basis of the business activity that you are going to proceed, कि whether such business activity is eligible for the AIF, Whether the such project report as per the parameter of the AIF schemes, तो वो सारी चीज़ें इंश्योर करके पीएमयू सेल्स आपके प्रोजेक्ट की एक प्रायर अप्रूवल्स देगा और अप्रूवल देने के बाद एआईएफ उस प्रोजेक्ट को बैंकिंग के साथ सिंक करता है। यानी जब हम एआईएफ में आवेदन करेंगे, we have to ensure to describe the propose bank branch and their address. यानी जब हम एआईएफ में आवेदन करेंगे तो हमें ये बताना होगा कि हम इस बैंक से और बैंक की इस ब्रांच से ये बैंक लोन फैसिलिटी अवेल करना चाहते हैं, ताकि एआईएफ आपके प्रोजेक्ट को अप्रूव करके उस कंसर्न बैंक की उस ब्रांच तक फॉरवर्डेड करता है। यानी आपको अपना एआईएफ का कंप्लीट जो पेपर वर्क है, प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स हैं और जो जिस बैंक से आप लोन लेना चाहते हैं, ये सारी तैयारियां करके एआईएफ यानी मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर में अपने को आवेदन करना होता है और वो 15 से 30 दिन के अंदर अंदर आपके प्रोजेक्ट को अप्रूव करके कंसर्न ब्रांच को फॉरवर्डेड करेंगे। उसके बाद आपका बैंक आपको लोन डिसबर्स करेगा और जैसे ही डिसबर्स करेगा उसका ऑटो सिंक एआईएफ पोर्टल से हो जाएगा। यानी आप एआईएफ पे देख पाएंगे कि आपका लोन सैंक्शन हो चुका है, डिसबर्स हो चुका है, उसके इंस्टॉलमेंट्स आ रही हैं और कैसे कैसे जो इंटरेस्ट सबवेंशंस हैं आपको दिया जा रहा है। अगला इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट, जैसे ही आपका प्रोजेक्ट आपने अप्रूवल्स के लिए एप्लीकेशन सबमिट की, एआईएफ ने अप्रूव किया, बैंक के पास सिंक हुआ, बैंक ने आपको लोन दिया। अब बैंक के लेवल से क्वार्टरली बेसिस पर जो बैंक के पास एआईएफ अप्रूव्ड केसेस होते हैं उनका इकट्ठा इंटरेस्ट Subsidy का क्लेम किया जाता है। यानी यहाँ आपको क्लेम करने की रिक्वायरमेंट नहीं है। सबसे अच्छा और आसान पैरामीटर इसमें सिंक किया गया है। यहाँ बैंक को अपने लेवल पर मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर से क्वार्टरली बेसिस पर एज पर their SOP यानी standard operating procedure describe by the ministries bank को क्लेम करना है मिनिस्ट्री से। और जैसे ही बैंक ने वहाँ से क्लेम किया और वो फंड्स बैंक के अकाउंट्स में आते हैं और अकॉर्डिंगली बैंक जो एलिजिबल अकाउंट्स हैं उसमें उस बेनिफिट को डिस्ट्रीब्यूट करता है। तो यहाँ आपके लिए कोई हेडेक नहीं है, आपका जस्ट अगर एआईएफ से प्रोजेक्ट अप्रूव हो गया है उसके बाद बैंक को ही वो क्लेम सबमिट करना है। यानी बैंक के लेवल पर उसका जो इंटरेस्ट सबवेंशन क्लेम किया जाएगा along with the credit guarantee cover fees का भी क्लेम किया जाएगा। यदि आप जैसे ही आपने बैंक से लोन लिया तो जैसे मैंने पहले बताया कि कलेक्टर जो कोलेटरल फ्री रिलैक्सेशन आपको मिलता है, जो आपने फीस उसके लिए पेड की, उसका भी रिफंड इंटरेस्ट सबवेंशन के साथ ही क्लेम किया जाता है। तो यहाँ बैंक को मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर से जो इंटरेस्ट है वो क्लेम करना होता है। तो बहुत ही एक अच्छा, अगर आप देखेंगे कि Ease of ease of taking the subsidy benefit, यानी ऐसा नहीं है कि जनरली बिजनेसमैन के माइंड में आता है कि सर Subsidy लेना बहुत टफ है, पेपर वर्क बहुत है, मतलब ये कहने में है सर स्कीमें मिलता नहीं है, लेकिन I am the witness for this schemes. मैंने अभी तक हमारी कंपनीज के माध्यम से, KIP के माध्यम से 400 प्लस प्रोजेक्ट को सक्सेसफुली AIF में लॉन्च किया है। हमारे बिजनेसमैन को इस scheme का लाभ भी मिल रहा है, क्योंकि बहुत ही डायरेक्टली DBT बेस जिसको हम बोलते हैं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र बेस ये scheme है। यहाँ इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स, आपको अपने अकाउंट्स को रेगुलर रखना है, किसी भी तरीके का कोई फॉल्स इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करनी है, कंसीलमेंट ऑफ फैक्ट नहीं करना है, क्योंकि after giving the benefits now Ministry of Agriculture is going to make the physical verification of those units, eligible units. यानी अब मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर जहाँ जहाँ बैंकों ने AIF के बेनिफिट सिंक किए हैं उन यूनिट्स की फिजिकल इंस्पेक्शंस कर रही है, ऑन ग्राउंड्स रियलिटी पे चेकआउट कर रही है कि वो बेनिफिट आपको मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, आप एलिजिबल थे या नहीं थे। तो इस चीज़ का भी प्रोविज़न इसमें है। यदि आपने फॉल्स क्लेम किए हैं तो government can demand the interest subsidy back, आपसे दोबारा लिया जा सकता है वो benefit along with the interest penalties. तो यदि आप एग्रीकल्चर बेस का कोई भी प्रोजेक्ट जैसे मैंने बताया और बैंकिंग लोन से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, Subsidy से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, प्रोजेक्ट रिपोर्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं, बिजनेस को कैसे शुरुआत करें, क्या मॉडल ऑप्ट करें, कैसे करें, इन सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशंस आपको KIP दे रही है। आप KIP के साथ जुड़िएगा, हम आपको AIF scheme में जो प्रोजेक्ट्स एलिजिबल हैं उसमें लाभ कैसे लें, क्या पेपर वर्क करें, कैसे रजिस्ट्रेशन करें, कैसे प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाएं, कैसे आपके बैंकर से आपको बात करनी है। इवन दो हमारी टीम आपके बैंकर को कंसल्ट करेगी, सपोर्ट करेगी, उनको बताएंगे कि सर हमारे इस क्लाइंट का ये प्रपोजल्स आपने ऐसे लाइन अप करना है ताकि क्लाइंट्स को ये बेनिफिट लाभ मिल जाए। इससे आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो रिड्यूस हो जाएगा। मैं यहाँ एक पॉइंट और ऐड ऑन करना चाहता हूँ कि AIF scheme के जो एलिजिबल बिजनेस हैं उस पर मिनिस्ट्री ने जो rate of interest bank charge करेंगे उसके ऊपर भी एक प्राइमरी लेंडिंग कैप फिक्स की हुई है, यानी बैंक उससे ज़्यादा का रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज ही नहीं कर पाएंगे आपसे। तो easy BankFinance, low rate of interest, quick processings आपको अगर लेनी है तो आप KIP के साथ जुड़कर इस scheme का लाभ उठा सकते हैं। KIP 2008 से As a business subsidy consultant के नाते अपनी सेवाएं दे रही है। KIP warehousing, logistic segment के साथ साथ MSME सेगमेंट के यूनिट्स और जो एग्री इंफ्रा के प्रोजेक्ट्स हैं, एनिमल हस्बेंड्रीज लाइन के प्रोजेक्ट्स हैं, बायो मास एनर्जी के प्रोजेक्ट्स हैं, एग्रीकल्चर रेजिड्यू वेस्ट मैनेजमेंट के प्रोजेक्ट हैं, इन पे भी अपनी Subsidy सेवाएं दे रही है। इसके साथ साथ जो बिजनेस रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड है, जो बैंकिंग की सपोर्ट सर्विसेज है, अगर आपको बैंक लोन लेने में दिक्कत आ रही है तो KIP आपको असिस्ट करेगी। अलोंग विथ Subsidy प्लानिंग्स, आप अपने बिजनेस पर एक नहीं अनेक Subsidy लाभ ले सकते हैं यदि आपने सही बिजनेस Subsidy प्लानिंग की है तो। तो if you want to get the maximum subsidy benefit, connect with the KIPs। तो once again welcome in KIPs। और एक इम्पोर्टेंट आस्पेक्ट्स, KIP के यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। KIP ने एक बिजनेस कम्युनिटी फॉर्म की गई है, उसको आप ज्वाइन कीजिएगा ताकि ऐसे रेगुलर बिजनेस Subsidy अपडेट्स, ऐसे गवर्नमेंट के Subsidy scheme के अपडेट्स आपको रेगुलर मिलते रहें। Thank you, welcome in KIPs।